नमस्कार दर्शकों, मैं हूँ आपके साथ चित्रा शर्मा और आप सभी का बहुत अभिनंदन करती हूँ हमारे इस खास कार्यक्रम में। ये कार्यक्रम दर्शकों ऐसा है जिससे जब आप जुड़ते हैं, जब आप इसे देखते हैं, समझते हैं, तो आपको ये पता चलता है कि जीवन आपका बहुत ज़्यादा सरल हो गया है, बहुत ज़्यादा आसान हो गया है। क्यों? क्योंकि इस कार्यक्रम के जरिए हमेशा आपको ऐसे ज्योतिषीय समाधान बताए जाते हैं जो आपके जीवन को कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा आसान बना देते हैं। जो आप अपने लाइफ का टारगेट बना करके रखते हैं, वो टारगेट आप कैसे अचीव करेंगे, ये कार्यक्रम आपको बताता है। जीवन में अगर कष्ट आते हैं, बाधाएँ आती हैं, तो वो कष्ट कैसे दूर होंगे, ये जानना चाहते हैं तो ये कार्यक्रम ये भी आपको बताता है। दाम्पत्य जीवन में परेशानी है या बच्चों को लेकर कोई समस्या है, कहने का मतलब ये है जिंदगी में कोई भी परेशानी, कोई भी समस्या अगर आपको आ रही है और उसका सरल समाधान आप जानना चाहते हैं, जीवन को खुशियों से परिपूर्ण अगर आप बनाना चाहते हैं, सफल जीवन आप जीना चाहते हैं, तो ये कार्यक्रम दर्शकों आप ही लोगों के लिए है। बस आपको करना ये है कि हमारे साथ इस कार्यक्रम में आपको जुड़ना है, हमारे इस चैनल को आपको सब्सक्राइब करना है और फिर आप देखिएगा कि कैसे जीवन आपका खुशियों से भर जाता है, कैसे समाधान आपको बताते हैं जिनको अपनाकर आपका जीवन वो हो जाता है जो आप बनाना चाहते हैं। तो चलिए अब कार्यक्रम की हम शुरुआत कर लेते हैं और हमेशा की तरह मिलकर स्वागत करेंगे आचार्य Dr.Rajanikant Shrivastava जी का। नमस्कार आचार्य जी, बहुत स्वागत है आपका।
जय श्री राम।
जय श्री राम आचार्य जी।
जी।
आचार्य जी, जीवन में बहुत सारे कष्ट आते हैं, बहुत सारी परेशानियां आती हैं और हम कहीं ना कहीं ये सोचते हैं कि भाई इन परेशानियों का कुछ ऐसा समाधान, कुछ ऐसा सोल्यूशन हमें मिल जाए जिसको हम आसानी से अपना सकें और जीवन हमारा आसान हो जाए।
जी। जी।
क्योंकि सरल समाधान इसीलिए मैं कह रही हूँ क्योंकि कई बार आचार्य जी ऐसा होता है कि हमें समाधान, रेमेडीज ऐसी बता दी जाती हैं जिनको सुनकर के ही लोग जो है ना घबरा जाते हैं कि भाई इतना लंबा चौड़ा समाधान हमें बता दिया, अब इसको हम अपनाएं कैसे, हमारे पास तो समय नहीं है, हमारे पास तो व्यवस्था नहीं है।
हम्म।
तो मैं आपसे चाहती हूँ कि आज मैं कुछ ऐसे सवाल आपसे पूछूँगी जो लोग आपसे जानना चाहते हैं, लोग आपसे पूछना चाहते हैं, और उनके बदले में मैं चाहती हूँ कि आप ऐसे सरल समाधान बताएँ जिनको अपनाना आसान हो और अपना करके पॉजिटिव रिजल्ट हम सभी को मिलना चाह मिल सके।
जी। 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 ठीक है जी।
तो सबसे पहला जो सवाल लोग हमसे ये पूछते हैं वो ये है कि दाम्पत्य जीवन को सुखमय कैसे बनाया जाए। दाम्पत्य जीवन में अगर परेशानियां बार-बार आती हैं, बेहिसाब आती हैं, तो क्या ऐसा समाधान अपनाएँ जिसको अपना करके दाम्पत्य जीवन का सुख लोग भोग सकें?
हम्म। जी देखिए, सबसे पहले आना पड़ेगा कि इनके दाम्पत्य ज़िंदगी में अगर बाधा आ रही है तो उसका रूट कॉज क्या है, उनके जन्म कुंडली में वो ऐसा क्या चीज़ बाधित है जिसके वजह से मियाँ बीवी की एडजस्टमेंट कंजुगल लाइफ में प्रॉब्लम्स आ रही हैं।
हम्म।
सपोज किसी के कुंडली में अगर शुक्र सूर्य के साथ आ गया तो प्रीत विमर्दन दोष बन गया।
अगर मान लीजिए कि शनि के साथ शुक्र आ गया तो वहाँ भी थोड़ी सी कड़ुआहट बढ़ने की चांस बन जाती है। यहाँ आपने शुक्र के साथ राहु आ गया तो संबंध विच्छेदन योग या प्रीत विच्छेदन योग बनता है, यानी कि आइसोलेशन होने के डर ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इस तरह की स्थिति रहती है। तो हम लोग क्या करते हैं कि सबसे पहले जिनका बृहस्पति अच्छा होता है उनको ये प्रॉब्लम्स कम आती हैं। तो शुक्र को सही के तो जो रूट कॉज है उसका, ये सपोज कि सूर्य के कारण शुक्र डिस्टर्ब हो रहा है, विच्छेद प्रीत विमर्दन दोष बन रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे कि सूर्य को तुरंत शांत करने की कोशिश करेंगे। तो सूर्य सबसे ज़्यादा खुश जो होते हैं, आप लाल मिर्च का बीज निकाल लें, सूर्य को जल डालें, प्रार्थना करें कि हे प्रभु हमारे कंजुगल लाइफ अच्छा रहे, और उनको जल हर संडे को डालें। मंदिर में पंडित जी को केसर दे दें, केसर के दान करने से सूर्य सही हो जाता है। या गुड़ को गीला, गुड़ और गेहूं ले लें, गेहूं को गीला करें, उस पर थोड़ा सा गुड़ की डली रखें, किसी गौ माता को संडे के दिन खिलाएं तो सूर्य शांत हो जाता है। सपोज शुक्र नीच का हो गया तो इसका मतलब प्यार में नीचता मिलेगी, तो उस नीचता को दूर करने के लिए उसका पहले चेक करेंगे कुंडली में नीच भंग योग बन रहा है या नहीं बन रहा है। अगर नहीं बन रहा है तो आर्टिफिशियल बनाने की कोशिश की जाती है। जनरल केस में लक्ष्मी जी को अगर दही शुक्रवार को चढ़ा दी जाए, साथ में मिश्री या बतासा चढ़ा दी जाए तो शुक्र ग्रह शांत होने शुरू हो जाते हैं। इसका जस्ट एक छोटा सा एग्जाम्पल वैसे देसी भाषा में आपको बताना चाहूँगा कि एक शेर आपको मार के खाने आ रहा है, वो शेर इसलिए खाना चाह रहा है आपको कि वो मांसाहारी है, उसको मांस ही चाहिए। अगर उसको भरपेट रास्ते में ही गोश्त मिल जाती है तो खा के वहीं से रिटर्न होगा। मान के चलिए कि ग्रहों का भी कुछ ऐसा ही है, उसकी निगेटिव ऊर्जा आपसे वो टैक्स लेना ही लेना है, आपको परेशान करके लेना है। तो अगर उसको वो चीज़ें हम पहले से ही उसको सुपुर्द कर दें और उसका चढ़ावा चढ़ा दें, हे इनकम टैक्स अधिकारी आप ये ले लीजिए, हम आपका टैक्स भर दीजिए, मुझे छोड़ दीजिए, तो बहुत कुछ रिलीफ मिल जाती है।
हम्म।
कुंडली में इस तरह का योग है। हमने देसी भाषा का प्रयोग किया, माफ़ कीजिएगा आप लोग दर्शक लोग, लेकिन हमने जो बातें बोली है ये सही है।
जी जी।
तो कंजुगल लाइफ, अब कंजुगल लाइफ में क्या है, जिस घर में सरस्वती चालीसा पढ़ा जाए तो राहु केतु भी शांत होते हैं, बहुत कुछ शांति आती है। गायत्री मंत्र का नियमित अगर जाप किया जाए तो भी घर में शांति आती है।
हम्म।
और उस कारक ग्रह को जरूर शांत कर देना चाहिए जिसके कारण पति पत्नी के दाम्पत्य में परेशानी आ रही है। और नेक्स्ट कोई क्वेश्चन हो तो बताइए।
हम्म। जी हाँ, देखिए दर्शकों, दाम्पत्य जीवन से जुड़ी इतनी उत्तम जानकारी अभी अभी आचार्य जी से हम सभी ने सुनी और समझी है।
जिनके बारे में हम अक्सर सोचते हैं कि भाई क्या ऐसा करें, क्या उपाय करें, कहाँ जाएं, कहाँ ना जाएं कि दाम्पत्य जीवन हमारा सुखमय हो जाए, पति पत्नी के बीच जो परेशानियां आ रही हैं वो खत्म हो जाएं। तो अब चाहे पति पत्नी के बीच में किसी भी तरह का कष्ट आ रहा है, परेशानी आ रही है, डिस्टर्बेंस चल रही है शादीशुदा जिंदगी में, ये सभी सरल समाधान आप अपनाएं और उसके बाद अपना फीडबैक आप हमें बताइएगा कि जीवन आपका कितना सरल हो गया है, कितना कितना उत्तम हो गया है, कितना परिवर्तित हो गया है। क्योंकि हमारे इस कार्यक्रम का मकसद दर्शकों यही है, उद्देश्य यही है कि आपके जीवन से सभी कष्टों को दूर करना है, सरल समाधान आपको बताने हैं ताकि आपका जीवन सकारात्मक हो सके, परिवर्तित हो सके, खुशियों से परिपूर्ण हो सके। अच्छा, दाम्पत्य जीवन की बात तो आपने बता दिया आचार्य जी।
जी।
अब मैं आपसे एक ऐसा सवाल पूछना चाहती हूँ जिसको लेकर मैं समझती हूँ कि हर दूसरा व्यक्ति परेशान चल रहा है और वो सवाल जुड़ा हुआ है नौकरी व्यवसाय से संबंधित।
जी। जी।
बहुत सारे लोग हैं जो नौकरी पेशा हैं, नौकरी करते हैं, लेकिन उनकी तकलीफ ये है, उनकी समस्या ये है कि हमें 10 साल हो गए, 15 साल, 20 साल हो गए हमें नौकरी में घिसड़ते घिसड़ते, लेकिन प्रमोशन ही नहीं मिल पा रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जो ओहदा नौकरी में हमारा होना चाहिए वो नहीं हो पा रहा है। तो ऐसे लोग क्या करें?
हम्म।
दूसरा सवाल मेरा यही है, इसी से जुड़ा हुआ, पैसा है, व्यवस्था है, सब कुछ है, लेकिन फिर भी हम व्यवसाय की शुरुआत नहीं कर पा रहे हैं, हम बिजनेस स्टार्टअप ही नहीं कर पा रहे हैं, तो ऐसा क्यों है?
हम्म।
नौकरी में प्रमोशन कैसे मिले, बिजनेस स्टार्टअप हम कैसे करें? ये दोनों ही चीजें आपसे जानना चाहेंगे।
देखिए, प्रमोशन के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ होता है कि उनके कुंडली में ना सूर्य बल अच्छा होना चाहिए, सूर्य की बहुत अच्छा होना चाहिए, प्लस बुध अच्छा होना चाहिए। बिना बुध के मान सम्मान में वेटेज में कमी हो जाती है।
हम्म।
जहाँ वो वर्किंग प्लेस पे काम करते हैं उसके एम्प्लॉयर या जो उस इस्टेब्लिशमेंट के जो भी कंपनी के जो लोग हैं, कलीग वगैरह चाहे सीनियर्स वगैरह, उसकी वेटेज नहीं देते हैं, अहम नहीं देते हैं उनकी। तो उसके लिए क्या होना कि बुधवार को अगर गणेश जी को दुर्वा चढ़ाई जाए तो उनके मान सम्मान में वृद्धि होती है। सूर्य को नियमित रूप से जल चढ़ाई जाए और सूर्य को जल चढ़ाते वक्त गायत्री मंत्र का जाप किया जाए तो इससे भी बहुत लाभ मिलता है। सूर्य को ए, सही होना शुरू हो जाते हैं और उस आदमी को ये लाभ मिलना प्रमोशन के चांसेज बन जाते हैं। और एक मंत्र होती है दुर्गा जी के सामने अगर उसकी प्रार्थना की जाए, सर्वमंगल मांगले शिव सर्वार्थ साधिके शरण्यम त्र्यंबकी गौरी नारायणी नमस्तुते, तो भी बहुत अच्छा लाभ मिलता है। ये प्रमोशन के लिए बड़ा कारगर मंत्र है उस आदमी का। तो सूर्य को सही करना जरूरी है। प्लस ये तो हो गया जनरल चीज़ है। अब देखिए कौन ऐसा ग्रह है जो पीड़ित कर रहा है, क्या पता शनि वहाँ पे आपको पीड़ित कर रहे हो तो शनि का आप टैक्स पेड कर दीजिए, शनिवार को तेल तिल लोहा उड़द दान करिए। या वहाँ पे कोई ऐसा अशुभ ग्रह की दृष्टि पड़ रही है जो आपकी पॉजिटिव ऊर्जा को निगेटिव में कन्वर्ट कर दे रहा है और उसकी बेनिफिट आपको नहीं मिल रहा है, तो उस उसका उपाय आपको करना पड़ेगा, उसकी दान जो करना है वो करिए, क्योंकि हर कुंडली का अलग अलग नियम है, हर आदमी पे। ये हमने जनरल फार्मूला आपको बताया कि ऐसा होता है। तो हम लोग जब जन्म कुंडली देख के खंगालते हैं और जातक की जब क्वेश्चन से उसको टैली करा के देखते हैं तो रूट कॉज पकड़ के उसका उपाय बता देते हैं कि भाई ये उपाय है।
जी देखिए दर्शकों, इसीलिए तो बार-बार आपसे कहा जाता है कि अगर परेशानी आ रही है, कोई भी रुकावट जीवन में आ रही है, बनते-बनते काम अचानक से बिगड़ जाते हैं या काम बन ही नहीं पा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं इन सभी चीज़ों के पीछे जो जिम्मेदार है वो है आपकी जन्म पत्रिका, आपके ग्रह दोष।
जी।
तो इसीलिए ये जानना बहुत ज़रूरी है कि कौन से ग्रहों के कारण इस तरह की परेशानियां आप लोग अपने जीवन में फेस कर रहे हैं। इसीलिए वक्त वक्त पर अपनी जन्म पत्रिका का आंकलन कराना दर्शकों देखिए बहुत जरूरी है। जब तक आप आंकलन नहीं करवाएंगे, कुंडली का विश्लेषण नहीं करवाएंगे, आप ये नहीं जान पाएंगे कि परेशानी क्यों आ रही है। और जब आप यही नहीं जान पाएंगे कि परेशानी क्यों आ रही है, तो बताइए आप समाधान किस तरह से करेंगे। इसीलिए तो ये कार्यक्रम आपके समक्ष हम लेकर आए हैं, ताकि आपके जीवन से जुड़ी हर एक वो बात आप तक हम पहुंचा सके जिसे जानना आप लोगों के लिए बहुत जरूरी है। परेशानी क्यों आ रही है, किस वजह से आ रही है, कौन से ग्रह को लेकर आ रही है और वक्त रहते क्या इसका समाधान आप कर सकते हैं, ये सारी बातें इसी मंच के जरिए आप तक हम पहुंचाते हैं। अगला सवाल आचार्य जी आपसे मैं पूछना चाहती हूँ बच्चों के ऊपर।
जी।
अब बहुत सारे पेरेंट्स जो हैं वो इस बात को लेकर परेशान हो जाते हैं कि भाई उनके बच्चे का मन पढ़ाई में नहीं लग पाता है, ट्यूशन लगा रखा है, अच्छे से अच्छा स्कूल लगा रखा है, सारी चीजें व्यवस्था सब बना रखी है, लेकिन फिर भी मार्क्स नहीं आ पाते हैं बच्चों के। बच्चे ये कहते हैं कि हम तो मन लगाकर पढ़ते हैं, सब कुछ अच्छे से याद करते हैं, लेकिन जैसे ही क्लासरूम में जाते हैं, जैसे ही एग्जामिनेशन हॉल में जाते हैं, हम ब्लैंक हो जाते हैं, जो भी हमने याद किया है, रटा है, वो सब हम भूल जाते हैं, जीरो पर आ जाते हैं। तो ये परेशानी क्यों आती है?
देखिए, इसकी मतलब कॉमन चीज़ें मैं बता रहा हूँ।
जी।
जिस बच्चे के पंचम भाव बाधित हो, पांचवा स्थान विद्या का होता है, संतान का भी होता है, तो जिस बच्चे का पांचवा भाव बाधित है उस बच्चे की पढ़ाई से मन आइसोलेट होती है, भटकती है और कारगर नहीं होती है। पंचम भाव में सपोज कि राहु बैठा हो तो नाग दोष दे देता है, या राहु केतु की दृष्टि पड़ने के कारण काल सर्प दोष लगी हुई है तो बच्चे का पढ़ाई बाधित होगा। और कहा गया है कि चंद्रमा मनसो जातक, बच्चे का चंद्रमा जो है कहीं ना कहीं किसी पाप ग्रह के बीच में आ गया है या पाप ग्रह की दृष्टि पड़ रही है तो उसका मन विचलित हो रहा है, उसकी मन पढ़ाई के बजाय कहीं और जा रहा है। सपोज शुक्र की महादशा है, शुक्र ही उसको देख रहा है, तो शुक्र फैंसी डिजाइनिंग, श्रृंगार और इस तरह की चीज़ें, टीवी हो गया, गेम हो गया और मोबाइल वगैरह की तरफ उसका दिमाग को कन्वर्ट करेगा।
जी।
तो हमेशा उस ग्रह का तो आप दान कर दीजिए जो उसको रोक रहा है, और उस तरह का कलर ज़्यादा यूज न करे। सपोज कि मान लीजिए कि शुक्र उसको डिस्टर्ब कर रहा है तो शुक्रवार को सफ़ेद ना पहने ना खाए, हम एग्जाम्पल बताते हैं। राहु उसके पढ़ाई को डिस्टर्ब कर रहा है तो नीला कम से कम पहने, फटा हुआ जीन्स का स्टाइल जो चला है फैंसी, वो सब चीज़ें इस्तेमाल ना करें, नहीं तो उसका दिमाग आइसोलेट होता रहेगा।
हम्म।
और जो उस पंचम भाव का मालिक है, जितना कमज़ोर पड़ रहा है उतना आप बढ़ा दीजिए, चाहे अंगूठी पहन के बढ़ाइए, चाहे उसकी पूजा पाठ करके बढ़ाइए। काल सर्प दोष है तो उसकी शांति कराइए, नाग दोष है तो उसकी शांति कराइए। और जिस कारण से विद्या में रुकावट आ रही है उसका रूट कॉज पकड़िए और उसका उपाय तुरंत बता दीजिए, तो इससे उसका बहुत लाभ मिलेगा। वैसे जनरल केस में उस बच्चे को घर में सरस्वती जी का पाठ करना चाहिए, सरस्वती जी की तस्वीर होना चाहिए, घर में हाथ जोड़े, स्टडी टेबल के पास में पीले कपड़े में पांच हल्दी की गांठ रखी होनी चाहिए। उस घर में नियमित अगर सरस्वती चालीसा का पाठ है तो भी राहु केतु सहित कई चीज़ों में काफ़ी वृद्धि होती है, मतलब निगेटिव ऊर्जा नहीं आएगी, पॉजिटिव बढ़ेगी और उसके पढ़ाई की तरफ रुझान बढ़ेगा। और कुछ? जय श्री राम।
जी, तो चलिए देखिए पेरेंट्स के लिए ये कितनी अच्छी रेमेडीज, कितनी अच्छे टिप्स यहाँ पर आचार्य जी ने बता दिए हैं। अब जो पेरेंट्स परेशान होते हैं कि भाई हमारे बच्चे का मन पढ़ाई में नहीं लगता है, वो क्लास में जाके बिल्कुल ब्लैंक हो जाता है, उन पेरेंट्स को बिल्कुल यही करना है जो अभी-अभी आपने आचार्य जी से सुना है। और दर्शकों, एक बात आपको मैं और समझाना चाहती हूँ, जो भी उपाय, जो भी सोल्यूशन, जो भी रेमेडी यहाँ से आपको बताई जाती है वो वक्त रहते आपको अपनानी है। कहीं ऐसा ना हो कि वक्त निकल जाए और उसके बाद आप उसे अपनाएंगे तो कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा, क्योंकि वक्त रहते जब समाधान किया जाता है तभी वो कारगर साबित होता है और तभी आपके जीवन में वो सकारात्मक परिवर्तन लेकर के आता है। यदि वक्त हाथ से निकल जाएगा, उसके बाद आप उपाय को, अ, करेंगे, समाधान को अपनाएंगे, तो उसका कोई खास बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा। इसीलिए वक्त रहते सोल्यूशन को अपना लीजिए, इंप्लीमेंट कर लीजिए और फिर उसका क्या असर रहता है ये आप खुद हमें फीडबैक में बताएंगे।
सही बात है।
जी हाँ।
जी जी जी।
अच्छा आचार्य जी, आज कुछ कॉमन प्रॉब्लम्स के बारे में हमने आपसे डिस्कशन किया, जानकारी आपसे हमने प्राप्त की।
जी।
अब एक चलते चलते एक खास रेमेडी मैं आपसे पूछना चाहती हूँ, एक गुरु मंत्र मैं चाहती हूँ कि आप हम सभी को दे दें, और वो गुरु मंत्र इस बात का कि सभी का जीवन खुशी से परिपूर्ण रहे, खुशी से लबरेज रहे, किसी के भी जीवन में परेशानी ना आए, तो खुश रहने का गुरु मंत्र क्या है?
हम्म। सबसे बढ़िया है उस घर से नियम से गाय को रोटी, चिड़ियों को सतनाजा, चींटियों को पंजीरी, कुत्ते को भोजन निकाली जाए और बड़े बुजुर्ग की आदर किया जाए उस घर में, और उस घर में हर आदमी की इज्जत हो ताकि लक्ष्मी रुष्ट न हो। यही सबसे बड़ा गुरु मंत्र है।
जी देखिए, अब ये एक ऐसा खास गुरु मंत्र यहाँ पर आचार्य जी ने हम सभी को बता दिया है जिसके पालन से आपके जीवन में ऐसे सकारात्मक बदलाव आएँगे जिसके बारे में आपने कभी कल्पना भी नहीं की होगी। बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद देखिए दर्शकों बहुत जरूरी होता है उन लोगों के लिए जो जीवन में वाकई में तरक्की करना चाहते हैं, वाकई में सफलता प्राप्त करना चाहते हैं। और गाय की यदि आप रोटी निकालते हैं तो इससे भी आपके जो पाप कर्म हैं वो कहीं ना कहीं कटने शुरू हो जाते हैं।
सही बात है।
कुत्ते को अगर आप खाना देते हैं तो इससे केतु ग्रह आपका बलशाली हो जाता है। चींटियों को अगर आप पंजीरी देते हैं तो इससे भी ग्रह आपके शांत होते हैं, आपके अनुकूल वो रहते हैं, इसीलिए आपका जीवन जो है सकारात्मक दिशा की ओर अग्रसर होता चला जाता है। ये सभी चीजें दर्शकों वो बताई हैं आचार्य जी ने जिनका कनेक्शन आपके जीवन से है, जिनका कनेक्शन आपके ग्रहों से है। ग्रहों की शांति अगर आप करना चाहते हैं, जीवन में शांति लाना चाहते हैं, सफलता लाना चाहते हैं, तो इन सभी उपायों को करना आज से ही शुरू कर दीजिए और उसके बाद आप देखिएगा खुद आपको पता चल जाएगा कि जीवन आपका कैसे बदलता है। जिन खुशियों की आप उम्मीद करते हैं वो खुशियां कैसे स्वतः आपके जीवन के साथ जुड़ना शुरू हो जाती हैं। फिलहाल कार्यक्रम इशारा कर रहा है, वक्त इशारा कर रहा है कि कार्यक्रम को आज यहाँ पर हम विराम दे रहे हैं, लेकिन इस वादे के साथ कि अगले अंक में आपको ऐसे ही जानकारियां हम लोग और देंगे। आचार्य जी आप हमारे साथ जुड़े, बहुत अच्छी जानकारी आपने आज भी दी, बहुत बहुत आपका धन्यवाद। जय श्री राम।
धन्यवाद। जय श्री राम।
जय श्री राम दर्शक।